Hello everyone, myself Sonesh Thakkar, welcome everybody at Nand classes. मित्रों, 10th स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स की सीरीज में आज ये हमारा सिक्सटीन्थ Period है और अगर आपको इससे पहले के सभी पीरियड्स देखना बाकी है तो वो आप देख लीजिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो और आप इस टॉपिक के साथ बहुत ही स्ट्रांगली कनेक्ट कर पाओगे। क्लियर एवरीवन? ठीक है, तो चलिए अभी हम आगे बढ़ते हैं। Chapter 2 Polynomials, exercise 2.3, question number 2। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि क्वेश्चन 2 में हमें क्या पूछा है, आखिरकार हमें करना क्या है। चलिए, check whether the first polynomial is a factor of the second polynomial. पहले समझेंगे क्या बोला है, बाद में आगे बढ़ेंगे। दोस्तों हमें वेरीफाई करना है, हमें चेक करना है कि क्या फर्स्ट पॉलिनोमियल वो सेकंड पॉलिनोमियल का फैक्टर है। दोस्तों ऐसा कब होगा? जब हम सेकंड पॉलिनोमियल को फर्स्ट पॉलिनोमियल से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर अगर हमें जीरो मिलता है, then we can definitely say कि first polynomial is a factor of the second polynomial. Clear everyone? चलिए फिर से एक बार पढ़ते हैं title, check whether the first polynomial is a factor of the is a factor of the second polynomial. अगर फर्स्ट पॉलिनोमियल सेकंड पॉलिनोमियल का फैक्टर होगा तो जब हम सेकंड पॉलिनोमियल को फर्स्ट पॉलिनोमियल से डिवाइड करेंगे तब हमें रिमाइंडर जीरो ही मिलना चाहिए। दोस्तों अगर रिमाइंडर जीरो मिलता है that means first polynomial is a factor of the second polynomial. लेकिन अगर दोस्तों रिमाइंडर जीरो नहीं मिलता है तो हम बोलेंगे कि फर्स्ट पॉलिनोमियल जो है वो सेकंड पॉलिनोमियल के लिए उसका फैक्टर नहीं है। क्लियर एवरीवन? चलिए आगे बढ़ते हैं। Check whether the first polynomial is a factor of the second polynomial, means first polynomial से डिवाइड करेंगे सेकंड पॉलिनोमियल को और रिमाइंडर हमें मिलना चाहिए जीरो। बाय डिवाइडिंग, वही बोला है, the second polynomial by first polynomial, by dividing second polynomial by first polynomial. चलिए स्टार्ट करते हैं वेरी फर्स्ट। तो पहला पॉलिनोमियल कौन सा है दोस्तों? टी स्क्वायर माइनस थ्री। दूसरा पॉलिनोमियल कौन सा है? Two t raise to four plus three t cube minus two t square minus ninety minus twelve. Okay, चलिए तो क्या करना है दोस्तों, सेकंड पॉलिनोमियल को फर्स्ट पॉलिनोमियल से डिवाइड करना है। लिख दिया, सेकंड पॉलिनोमियल को फर्स्ट पॉलिनोमियल से डिवाइड करेंगे। तो जैसे ही स्टार्ट करना होगा तो सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, ये जो हमारा पॉलिनोमियल है उसकी जो पहली टर्म है उसको यहाँ पर न्यूमरेटर में लिखेंगे। तो यहाँ पे लिख दिया two t raise to four. फिर ये जो हमारा पॉलिनोमियल है इसकी जो पहली टर्म है उसको डिनोमिनेटर में लिखेंगे, तो लिख दिया डिवाइडेड बाय टी स्क्वायर। तो दोस्तों टू तो वैसे का वैसा ही रहेगा, देखो टू तो वैसे का वैसा ही रहेगा, t raise to four divide by t square, तो डेफिनेटली क्या रह जाएगा, टू टी स्क्वायर। तो दोस्तों यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, टू टी स्क्वायर, और यहाँ पे आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए लिखेंगे टू टी स्क्वायर। एग्जाम में ये आपको पेंसिल से लिखना है, फर्स्ट ये हमारा कैलकुलेशन हो जाए, बाद में ही आपको रब कर देना है। क्लियर एवरीवन? ये सिर्फ और सिर्फ आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए ही लिखा है। चलिए अभी ये टू टी स्क्वायर अंदर जाएगा मल्टीप्लीकेशन होने के लिए, तो क्या होगा दोस्तों, two t square into t square, तो ये हो जाएगा हमारे पास two t raise to four. फिर क्या है दोस्तों हमारे पास माइनस, ठीक है चलिए, और ये क्या है प्लस, तो दोस्तों प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, एंड थ्री टू जा सिक्स, तो क्या होगा सिक्स टी स्क्वायर। तो उसको डायरेक्टली किसके नीचे लिखेंगे, जो टी स्क्वायर वाली टर्म है डायरेक्टली उसके नीचे लिखेंगे। तो क्या हुआ दोस्तों plus minus minus three to जा सिक्स टी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा दोस्तों माइनस सिक्स टी स्क्वायर। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि सर यहाँ पर क्यूब वाला टर्म तो है नहीं, फिर क्या करेंगे, तो यहाँ पे लिख देंगे plus zero t cube. Discuss किया था हमने, जो भी मिसिंग हो उसके लिए क्या लिख देंगे, जीरो वाली टर्म लिख देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं कैलकुलेशन की ओर। तो दोस्तों ये कैसा है पॉजिटिव, तो यहाँ पे नेगेटिव, कैसा है पॉजिटिव तो नेगेटिव, ये कैसा है नेगेटिव तो पॉजिटिव। क्लियर एवरीवन? चलिए तो ये पॉजिटिव ये नेगेटिव कैंसिल। फिर देखिए plus three t cube minus zero t cube, तो वैसे ही माइनस ये जो जीरो है उसका कुछ वैल्यू नहीं है, plus three t cube minus zero t cube, तो अल्टीमेटली हमें क्या मिलेगा, तो दोस्तों अल्टीमेटली हमें मिलेगा थ्री टी क्यूब। फिर देखिए minus two t square plus six t square, तो आंसर मिलेगा हमें, आंसर मिलेगा हमें प्लस फोर टी स्क्वायर, इधर क्या हो जाएगा minus nine t minus twelve. Clear everyone? अभी आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर पहली टर्म क्या है थ्री टी क्यूब, तो दोस्तों यहाँ पर लिख देते हैं थ्री टी क्यूब। अभी यहाँ पर पहली टर्म क्या है, अभी ये हमारा जो पहला स्टेप था वो कंप्लीट हो गया कैलकुलेशन के लिए, तो यहाँ से ये टू टी स्क्वायर हमने रब कर दिया। अभी यहाँ पर पहली टर्म क्या है टी स्क्वायर, तो यहाँ पे दोस्तों लिखते हैं टी स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा दोस्तों t cube divide by t square, three तो अल्टीमेटली वैसे का वैसे ही रहेगा, लेकिन t cube divide by t square तो डेफिनेटली क्या रहेगा टी। क्लियर एवरीवन? तो अभी क्या करेंगे, तो अभी यहाँ पर लिखेंगे प्लस थ्री टी और यहाँ मल्टीप्लीकेशन के लिखेंगे थ्री टी। तो चलिए three t into t square क्या हो जाएगा दोस्तों, तो ये हो जाएगा हमारे पास थ्री टी क्यूब। देखिए plus minus minus three into three nine t, तो जो हमें स्टेप मिल रहा है वो टी वाला स्टेप मिल रहा है, तो जब भी टी वाला स्टेप मिलता हो तो उसको टी वाले स्टेप के नीचे ही लिखेंगे, पता चला। तो क्या होगा देखो plus minus minus three three जा नाइन, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस नाइनटी। अभी आप सोचोगे सर यहाँ पे क्या होगा टी स्क्वायर वाले स्टेप के लिए, तो दोस्तों जो नहीं है उसको क्या लिखेंगे zero t square. Clear everyone? चलिए फिर आगे कैलकुलेशन करेंगे, तो दोस्तों क्या हो जाएगा देखो ये positive negative positive negative negative positive. Clear everyone? तो plus three t cube minus three t cube cancel, Plus four t square minus zero t square. तो अगर आपके पास चार पेंसिल है उसमें से ज़ीरो पेंसिल निकालेंगे तो कितनी रहेगी, चार ही रहेगी। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, four t square minus zero t square, मतलब ये क्या हो जाएगा, फोर टी स्क्वायर। अभी आप देखो ये माइनस नाइनटी और ये प्लस नाइनटी क्या हो गया, कैंसिल। अभी क्या आया हमारे पास, माइनस ट्वेल्व। क्लियर एवरीवन? चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी देखिए यहाँ पर पहली टर्म क्या है, फोर टी स्क्वायर, तो यहाँ पर लिख देते हैं फोर टी स्क्वायर। और यहाँ पर अभी ये थ्री टी वाला अपना जो स्टेप था वो कंप्लीट हो गया। तो अभी यहाँ पर पहली टर्म क्या है दोस्तों, टी स्क्वायर, तो यहाँ पर लिखेंगे t square, t square t square cancel हो जाएगा, क्या है यहाँ पर फोर, तो डेफिनेटली यहाँ पर लिखेंगे प्लस फोर और इसको मल्टीप्लाई करेंगे फोर से। चलिए मल्टीप्लाई कीजिए, क्या होगा, फोर टी स्क्वायर, तो लिख दिया four t square plus minus minus, तो लिख दिया माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो लिख दिया ट्वेल्व। अभी फिर से कैलकुलेट करेंगे दोस्तों, कैसा है ये पॉजिटिव, तो एक मिनट मैं ये लाइन ड्रॉप करके फिर से ड्रॉ करता हूँ। ओके, तो ये कैसा हो जाएगा नेगेटिव, ये नेगेटिव है तो कैसा हो जाएगा पॉजिटिव। तो देखो प्लस माइनस कैंसिल, ये माइनस ट्वेल्व ये प्लस ट्वेल्व कैंसिल, तो एंड में दोस्तों रिमाइंडर क्या मिला हमें, एंड में हमें रिमाइंडर जीरो मिला। Yes, we can definitely say this polynomial is a factor of this polynomial. Clear everyone? We can definitely say कि ये जो हमारा फर्स्ट पॉलिनोमियल है वो सेकंड पॉलिनोमियल का फैक्टर है, क्योंकि सेकंड पॉलिनोमियल को फर्स्ट पॉलिनोमियल से हमने डिवाइड किया and we get what, remainder क्या मिला दोस्तों हमें, जीरो। तो हाँ, हम बोल सकते हैं कि ये जो हमारा फर्स्ट पॉलिनोमियल है वो सेकंड पॉलिनोमियल का फैक्टर है। क्लियर एवरीवन? चलिए अभी आगे बढ़ेंगे सेकंड एग्जाम्पल की ओर। सेकंड एग्जाम्पल स्टार्ट करेंगे। सेकंड एग्जाम्पल में भी आपको यही प्रोसीजर फॉलो करनी है। फिर आएगा हमारा थर्ड एग्जाम्पल। तो दोस्तों थर्ड एग्जाम्पल में भी आपको यही प्रोसीजर फॉलो करनी है with same fundamentals and rules. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल नंबर टू। मैंने ऑलरेडी साइड पे लिख के रखा है। तो एग्जाम्पल नंबर टू में दोस्तों जो हमें दो पॉलिनोमियल दिए गए हैं, सीधा सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। ओके, चलिए, तो ये है हमारा फर्स्ट पॉलिनोमियल और ये है हमारा सेकंड पॉलिनोमियल। क्या करना है हमें, सेकंड पॉलिनोमियल को फर्स्ट पॉलिनोमियल से डिवाइड करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे क्या है हमारे पास सेकंड पॉलिनोमियल। सेकंड पॉलिनोमियल है हमारे पास three x raise to four plus यहाँ पर है फाइव एक्स क्यूब माइनस यहाँ पर है सेवन एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर है टू एक्स प्लस यहाँ पर है टू, और उसको हमें डिवाइड करना है फर्स्ट पॉलिनोमियल से, that is x square plus three x plus one. Okay, very interesting example. चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही हम स्टार्ट करेंगे तो हमारा वेरी फर्स्ट टर्म क्या है, वेरी फर्स्ट टर्म यहाँ पर थ्री एक्स टू फोर है, तो सबसे पहले यहाँ पर लिख देंगे थ्री एक्स टू फोर।
और यहाँ पर पहला टर्म क्या है? एक्स स्क्वायर तो लिख देंगे एक्स स्क्वायर। अभी x raise to four divide by x square तो क्या बचेगा? एक्स स्क्वायर और थ्री तो एज इट इज है ही। मतलब क्या मिला हमें? थ्री एक्स स्क्वायर मिला। तो दोस्तों क्या करेंगे? थ्री एक्स स्क्वायर को यहाँ पे लिखेंगे और फिर थ्री एक्स स्क्वायर यहाँ पर लिखेंगे ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग में कोई दिक्कत ना आए। चलिए तो three x square into x square तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारे पास three x raise to four. फिर देखिए क्या होगा? थ्री थ्री ज़ा nine, x square into x मतलब एक्स क्यूब वाली टर्म आएगी। तो क्या लिखेंगे? थ्री थ्री ज़ा नाइन तो ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा nine x cube. Okay everyone, इसका पावर टू है, इसका पावर वन है, मल्टीप्लीकेशन होगा, बेस सेम है तो पावर का एडिशन होगा, और ये थ्री थ्री ज़ा नाइन। अभी देखिए वन मतलब प्लस, तो यहाँ पे लिख देंगे plus one into three x square, तो डेफिनेटली यहाँ पर लिख देंगे थ्री एक्स स्क्वायर। ठीक है, चलिए फिर आगे कैलकुलेशन करेंगे। तो देखिए दोस्तों ये कैसा है? पॉजिटिव, तो negative, positive, negative, positive, negative, तो three x raise to four positive negative क्या हो गया? कैंसिल। फाइव एक्स क्यूब कैसा है? पॉजिटिव। नाइन एक्स क्यूब कैसा है? नेगेटिव। साइन चेंज की ना हमने, तो plus five x cube minus nine x cube क्या हो गया दोस्तों? माइनस फोर एक्स क्यूब। फिर देखिए minus seven x square minus three x square क्या हो गया दोस्तों? माइनस टेन एक्स स्क्वायर, और रिमेनिंग तो एज इट इज लिख देंगे plus two x plus two. Clear everyone, एकदम ईजी है। चलिए अभी यहाँ पर पहली टर्म क्या है? माइनस फोर एक्स क्यूब, तो लिख देते हैं minus four x cube numerator में। अभी यहाँ पर पहली टर्म क्या है? अभी ये थ्री एक्स स्क्वायर का जो हमारा स्टेप था पहला, ये जो हमने लिखा वो कंप्लीट हो गया, तो यहाँ से रब कर देंगे। चलिए माइनस फोर एक्स क्यूब यहाँ पर जो टर्म थी वो लिख दी। अभी यहाँ पर पहली टर्म क्या है? एक्स स्क्वायर, तो चलिए यहाँ पर लिखते हैं एक्स स्क्वायर। तो दोस्तों माइनस फोर तो वैसे का वैसा रहेगा, अभी x cube upon x square तो ऑब्वियसली न्यूमरेटर में एक एक्स रहेगा, तो यहाँ पर लिख देंगे माइनस फोर एक्स। तो सबसे पहले दोस्तों, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर लिखेंगे माइनस फोर एक्स और उसके बाद उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे माइनस फोर एक्स। तो चलिए अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, क्या होगा? Minus four x into x square. देखिए माइनस से पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं, तो डेफिनेटली जब आप माइनस कॉमन निकालो या माइनस से ब्रैकेट ओपन करो तो साइन चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे ये हो जाएगा minus four x cube minus plus minus four three ज़ा twelve x into x x square, तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, फिर प्लस माइनस माइनस और ये हो जाएगा फोर एक्स। चलिए फर्दर कैलकुलेशन करते हैं, minus plus minus plus minus plus, clear everyone. चलिए minus four x cube plus four x cube क्या हो जाएगा? Cancel. Minus ten x square plus twelve x square, तो डेफिनेटली आंसर क्या आएगा? टू एक्स स्क्वायर। चलिए plus two x plus four x, answer आ जाएगा प्लस सिक्स एक्स और प्लस टू तो उसकी जगह पर एज इट इज है ही। अभी देखिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों, यहाँ पर पहले टर्म क्या है? टू एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे लिख दिया टू एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे पहले टर्म क्या है? एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे लिख दे, डिनोमिनेटर में लिख देते हैं एक्स स्क्वायर। तो दोस्तों x square x square cut हो गया, यहाँ पे क्या है? टू, तो सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे प्लस टू, अब यहाँ पर लिखेंगे टू। अभी ये टू अंदर जाएगा, क्या हो जाएगा दोस्तों? टू अंदर जाएगा तो टू एक्स स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा six x plus two one ज़ा हो जाएगा टू। अभी कैलकुलेट करेंगे, देखो ये पॉजिटिव तो negative, positive negative positive negative. अभी देखिए plus two x square minus two x square cancel, plus six x minus six x cancel, plus two minus two cancel, all cancel. तो दोस्तों यहाँ पर हमें रिमाइंडर क्या मिला, जीरो। यहाँ पर हमें रिमाइंडर क्या मिला, जीरो। तो आखिर में क्या लिखेंगे, yes first polynomial is a factor of the second polynomial. Clear everyone? यही हमें चाहिए था कि फैक्टर कब बोल सकते हैं फर्स्ट पॉलिनोमियल को सेकंड पॉलिनोमियल का, जब रिमाइंडर हमें जीरो मिले तब। Clear everyone? Same track follow किया हमने, ठीक है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं थर्ड एग्जाम्पल की ओर। अगर फिर भी आपको कोई भी एग्जाम्पल में कभी भी कुछ भी डाउट हो, आप बेझिझक पूछिए, व्हाट्सएप पे पूछिए, कॉल करके पूछिए या फिर कमेंट बॉक्स में पूछिए, द वे यू प्रीफर, लेकिन पूछिए, प्रैक्टिस कीजिए अच्छे से, सेल्फ वेरिफिकेशन लीजिए अच्छे से, ठीक है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं दोस्तों थर्ड एग्जाम्पल की ओर, स्ट्रेट अवे सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। थर्ड एग्जाम्पल में आपको ऐसा बोला है, ये दोस्तों हमारा फर्स्ट पॉलिनोमियल है, ये हमारा सेकंड पॉलिनोमियल है। सेकंड पॉलिनोमियल को ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए, एक्स इस टू फाइव है, फिर सीधा एक्स क्यूब है, तो एक्स इस टू फोर वाली जो टर्म है वो मिसिंग है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर, स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखेंगे एक्स रेस टू फाइव, अभी एक्स रेस टू फोर वाली टर्म है ही नहीं, तो जो नहीं है उसके लिए क्या लिखेंगे, plus zero x raise to four minus यहाँ पर क्या है हमारे पास, minus four x cube plus क्या है हमारे पास, प्लस एक्स स्क्वायर प्लस क्या है, थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है। एंड डिवाइड बाय किससे करना है हमें, डिवाइड बाय करना है हमें, डिवाइड बाय करना है x cube, x cube minus three x plus one, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहली टर्म क्या है हमारे पास, एक्स रेस टू फाइव, तो यहाँ पर लिख देंगे एक्स रेस टू फाइव, और यहाँ पर सबसे पहली टर्म क्या है, एक्स क्यूब, तो उसको डिनोमिनेटर में लिखेंगे। तो दोस्तों डेफिनेटली क्या मिलेगा हमें, एक्स स्क्वायर। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख देंगे एक्स स्क्वायर, फिर आगे कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे एक्स स्क्वायर, ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए दोस्तों एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करो इसको अंदर, क्या हो जाएगा बोलो, इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे हम एक्स स्क्वायर से, तो x square into x cube definitely क्या हो जाएगा, एक्स टू फाइव, फिर माइनस थ्री एक्स, और उसके अंदर मल्टीप्लीकेशन के लिए आ रहा है एक्स स्क्वायर, तो दोस्तों क्या हो जाएगा, देखो ये ऐसा है कि माइनस थ्री एक्स इंटू ये एक्स स्क्वायर, तो माइनस थ्री तो वैसे का वैसा ही रहेगा, लेकिन x raise to one into x square याद करो माइनस थ्री वैसे का वैसा ही रहेगा, इन दोनों के बीच में, दो टर्म के बीच में क्या है? मल्टीप्लीकेशन और बेस क्या है? सेम तो डेफिनेटली पावर का एडिशन होगा। तो ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स क्यूब तो उसको सीधा लिखेंगे, उसको सीधा लिखेंगे एक्स क्यूब वाली जो टर्म है उसके नीचे ही लिखेंगे। तो फिर आप सोचोगे सर फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे सर? तो डेफिनेटली यहाँ पे लिख देंगे zero x raise to four. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अभी क्या हो जाएगा, वन इंटू एक्स स्क्वायर, तो वन इंटू एक्स स्क्वायर हो जाएगा x square. Okay, let's move on. Positive negative positive negative negative positive positive negative. चलिए positive x raise to five negative x raise to five क्या हो जाएगा, कैंसिल। ये तो वैसे ही लिखने का कोई मीनिंग नहीं बनता है क्योंकि दोनों जीरो है। तो देखिए minus four x cube plus three x cube, <coughs> sorry definitely minus x cube plus x square minus x square definitely cancel हो जाएगा। तो ये यहाँ पे आएगा minus x cube plus three x plus one. अभी आप ध्यान से देखो यहाँ पर क्या है, पहली टर्म माइनस एक्स क्यूब, तो लिखो यहाँ पर माइनस एक्स क्यूब न्यूमरेटर में। फिर यहाँ पर देखो पहली टर्म कौन सी है, एक्स क्यूब, तो लिखो यहाँ पर एक्स क्यूब। तो दोस्तों एक्स क्यूब एक्स क्यूब क्या हो जाएगा, कैंसिल, लेकिन हमें क्या मिलेगा, माइनस वन। तो डेफिनेटली यहाँ पर लिखेंगे माइनस वन, यहाँ पर भी लिखेंगे माइनस वन। अभी ये माइनस वन पूरे ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई होगा। अभी हमने डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले ही कि माइनस से अगर ब्रैकेट ओपन होगा तो सभी जो टर्म है उनकी साइन चेंज हो जाएगी, मतलब जो पॉजिटिव है वो नेगेटिव हो जाएगा और जो नेगेटिव है वो पॉजिटिव हो जाएगा। चलिए तो क्या लिखेंगे इसको, तो लिखेंगे minus x cube minus minus क्या हो जाएगा, plus three x minus plus क्या हो जाएगा, माइनस वन डिवाइडेड बाय, देखिए minus plus plus minus minus plus. Clear everyone? ठीक है, तो minus plus cancel, plus three x minus three x cancel. Okay, उसी हिसाब से हमारे पास देखिए ये माइनस प्लस माइनस वन ही लिखा है हमने, प्लस वन प्लस वन, तो यहाँ पे हो जाएगा टू, यहाँ पे ये रह जाएगा टू। क्लियर एवरीवन? तो थर्ड एग्जाम्पल में ये जो हमारा थर्ड एग्जाम्पल है उसमें ये जो फर्स्ट पोलिनोमियल है उससे हमने डिवाइड किया सेकंड पोलिनोमियल को, लेकिन हमें रिमाइंडर जीरो नहीं मिला। तो क्या लिखेंगे दोस्तों अंत में, आखिर में लिखेंगे कि first polynomial is not a factor of the second polynomial as we are not getting remainder as a zero. Clear everyone? Remainder यहाँ पर हमें जीरो नहीं मिल रहा है, तो डेफिनेटली ये जो फर्स्ट पोलिनोमियल है वो सेकंड पोलिनोमियल का रिमाइंडर नहीं है। क्लियर एवरीवन? तो दोस्तों एक्सरसाइज 2.3 क्वेश्चन 2, उसमें टोटल तीन एग्जाम्पल है, हमारे थ्री एग्जाम्पल्स यहाँ पर कंप्लीट हुए। अभी हमारा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा, जो नेक्स्ट पीरियड आएगा, उसमें हम आगे 2.3 कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ तक हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Thank you.